नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आपका हमारी यूटूब चेनल खेति बिंद्राम पर स्वार्थ है दोस्तों यदि आप पशू पालं करते हैं या पशू को खरेनना चाहते हैं तो सबसे पहले आपके मन में यही परसंड आता होगा कि पशू की उमर का पता हम कैसे लगाएं योग कि पशू की आयू पता करने की नुचित जानकरी होना बहुत जरूरी है चोकि दूद के विवसाव से जुड़े होए विक्तियों के लिए कम आयू के पशू को खरेनना लाग जाए होता है यदि हम बात करें भेंस की तो करीब 4-5 वर्स के भेंस खरेनना है वो फायदे मन्द होता है वहीं पर 3-4 साल के गाय देना फायदे मन्द रहता है पसू की उमर का पता कई वीडियों के द्वारा लगाया जा सकता है उन में से दो ही वीडिया है वो मुक्य है एक तो दोस्तो दांदों के संख्या देखकर तदा दूसरी सिंगों पर बने हुए कोल चलो के किंटी करके दोस्तो तीन वर्स की उम्र में पसू के सिंग पर एक चला बनता है अताय पसू के सिंग पर बने चलो की संख्या में यदि हम दो जोड़ देते हैं तो पसू की उमर आ जाती है यदि किसी पसू के सिंग पर चलो की संख्या दो है तो उस पसु की उमर हो जाएगी चार वर्स हालांकि सिंग कई बार पहरी चोट लगने से तूट भी सकती है और आजकर पसु का बच्पन में ही सिंग रधन कर दिया जाता है जिससे सिंग देख खर पसु की उमर का पता नहीं किया जा सकता है इसलिए गाई एव भेंस की उमर का पता उनके दांतों से लगाना सही है दांतों की साहिता से ने के बच्पन की उमर का पता किया जा सकता है बलकि बच्छड की उमर का भी पता किया जा सकता है जिससे हम यह भी ग्याद कर लेते हैं कि गाय को ब्यावेवे या भे बच्चा दियेवे कितने दिप हो गए हैं दोस्तो गायवेंस के उपर के जबडे में करंतनिया सामने के दांथ हो नहीं होते हैं केवल निचे के जबडे में ही दांथ होते हैं और इनकी संख्या आठ या पिर चार्जोडी होती हैं करंतन दात पहले एस्थाई यानि दूद्यदान निकलते हैं और गिर कर फिर स्थाई निकलते हैं इनके निकलने और गिरने के अधार पर ही हम पशु को पशु की आयू का पता है और लगाते हैं जनम के समय पचले के मुवह में वो दो दूद्या दान्त या फिर एस्थाई करंतन दान्त होते हैं जिनें इंगलीज में इंसाइजर भी कहते हैं एक सब्ता की उमर में चार करंतन दान्त निकल जाते हैं उसके प्रच्यां दांत गिसने लगते हैं और 17 से 21 महिने की उमर में दूद के दांत डेले होने शुरू हो जाते हैं और 2 वर्स की उमर में बेंस के जो दूद्या दांत है वो गिर जाते हैं और उनकी जगह जो स्थाई दांत है वो निकलाते हैं तो दो पकेदान्त होने पर जो गाई की उमर है वो होगी दो से धाई वर्स या भेंस की उमर है वो होगी डाई से तीन वर्स यदि चार पकेदान्त है तो गाई की उमर तीन वर्स और भेंस की उमर साड़े तीन वर्स होगी यदि 6 पके दान्त है तो गय की उमर 4 वर्स और भेंस की उमर 5.5 वर्स होगी और दोस्तो 6-7 वर्स की आयू में मध्यम करंतन दान गेंज जाते हैं और 11 वर्स होने पर 8 करंतन दान गेंज जाते हैं इस परकार से पसुपालक आयो आप गय वे भेंस की सई उमर का आसानी से पता लगा सकते हैं तो दोस्तो यदि आपको यदि ये वीडियो पसंद है तो हमारे वीडियो को लाइक चेनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद जास्तो हम पसंद हैतक के की सब्सक्राइब